हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे inflorescence type of the crops, यानी कि किस क्रॉप में किस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है। जनरली हर कंपटीशन एग्जाम्स में पूछा जाता है कि शुगर कैन में किस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है, inflorescence type of the sugar cane. तो किसी भी क्रॉप्स का पूछ सकता है आपको, लेकिन आपको जब याद रहेगा तो आपका एक नंबर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप याद रख सकते हैं दस दिन रट्टा मार के रख याद रख लिया, एक महीने दो महीने सालों साल याद रखने के लिए आपको कोई एक ऐसी ट्रिक की सहायता होगी। तो मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बनाई है। गाने तो आप लोग सभी सुनते हो, उसी गाने के अनुसार ही बनाई है ये जो ट्रिक है। आपने वो गाना तो सुना होगा कि ये रेशमी जुल्फें ये सरबती आँखें इन्हें देख कर जी रहे हैं हम, उसी के ऊपर ये ट्रिक है कि ये रेशमी तंबाकू सरसों सी है सनई, ये रेशमी तंबाकू सरसों सी है सनई, मूंगफली को देखकर जी रहे हैं कैस्टर्स, यानी कि अरंडी। तो रेशम टाइप का जित, जिस रेशम टाइप इन्फ्लोरेंस क्रॉप, जितनी क्रॉप में रेशम टाइप का इन्फ्लोरेंस पाया जाता है उन क्रॉप्स के नाम है आपके तंबाकू, सरसों, सनई और ग्राउंडनट एंड कस्टर्ड, कैस्टर, ठीक है। लास्ट में आपका अरंडी। तो ये रेशम तंबाकू, ये रेशमी तंबाकू सरसों सी है सनई, मूंगफली को देखकर जी रहे हैं अरंडी। तो आपका ये जो ट्रिक है रेशम टाइप के इन्फ्लुएंस के लिए हो गई। नेक्स्ट मैं आपको स्लाइड सेंड करने जा रहा हूँ जो जिसमें भी पैनिकल टाइप का इन्फ्लुएंस पाया जाएगा, किस प्रकार का पैनिकल टाइप का इन्फ्लुएंस पाया जाएगा, उसके लिए ट्रिक है। आपने वो गाना तो सुना होगा ना कि ठहरे हुए पानी में कंकड़ न मार बावरे, दिल में हलचल सी मच जाए, जो भी हो। सुनो, यहाँ हम क्या करेंगे, ठहरे हुए पानी में चावल ना डाल चीनी रे। यहाँ चीनी से मतलब है आपका चीना, यानी कि प्रोसो मिलेट। यहाँ मैंने लिखा हुआ है ना चीनी, ये है आपका प्रोसो मिलेट चीना, ठीक है। तो ठहरे हुए पानी में चावल ना डाल चीनी रे, स्पाइक में गेहूँ जो भी आ जाएँगे, ठीक है, स्पाइक में गेहूँ जो भी आ जाएँगे। तो यहाँ ठहरे हुए पानी से मतलब है पैनिकल। तो पैनिकल टाइप का इन्फ्लुएंस जिस भी क्रॉप का पाया जाएगा वो है आपकी राइस एंड प्रोसो मिलेट। तो राइस एंड प्रोसो मिलेट का इन्फ्लुएंस टाइप है आपका पैनिकल। नेक्स्ट है आपका ये साइड में ही स्पाइक में गेहूँ जो भी आ जाएँगे, यानी कि स्पाइक टाइप का इन्फ्लुएंस जो पाया जाएगा वो है आपका वीट एंड बार्ली, यानी कि गेहूँ और जौ। तो ये एक लय बनाई हुई है ना मैंने, इसीलिए साथ में किया कि ठहरे हुए पानी में चावल ना डाल चीनी रे, नहीं तो स्पाइक में गेहूँ जो भी आ जाएँगे, ठीक है। तो ये आपकी ट्रिक थी। नेक्स्ट आपको मैं स्लाइड सेंड करने जा रहा हूँ कि जिसमें भी साइमोस टाइप के इन्फ्लुएंस पाया जाता हो, कित-, किस प्रकार का साइमोस टाइप का इन्फ्लुएंस पाया जाता हो। जैसे कि आपने अब जो समोसे हम लोग खाते हैं जनरली सरसों के तेल के होते हैं, लेकिन यहाँ बात करेंगे तिल के तेल की, कि तिल के तेल के आलू के समोसे अलसी ने जूट को खिला दिए। बस इतना याद रखना है आपको। क्या याद रखना है कि तिल के तेल के समोसे, आलू के समोसे अलसी ने जूट को खिला दिए, यानी कि साइमोस टाइप का जो इन्फ्लुएंस पाया जाएगा वो है आपका तिल, पोटैटो, लिनसीड और जूट। ठीक है, तो यहाँ मेरा मतलब है तिल के तेल के आलू के समोसे अलसी ने जूट को खिला दिए। यहाँ साइमोस टाइप का जिसका भी इन्फ्लुएंस पाया जाएगा, या समोसे से मतलब है आपका साइमोस, मैंने हाईलाइट किया हुआ है इसीलिए साइमोस टाइप के जो इन्फ्लुएंस पाया जाएगा वो आपका तिल, पोटैटो, लिनसीड यानी अलसी और जूट। नेक्स्ट है आपका ज्वार ने हेड में सनफ्लावर का तेल लगाया। देखो सनफ्लावर अलग होता है और सनफ्लावर अलग होता है। सनफ्लावर टोटल ऑयल क्रॉप्स है पूरी प्योर, लेकिन सनफ्लावर आपकी फॉडर क्रॉप भी है और ऑयल सीड क्रॉप भी है, यानी कि चारे वाली फसल है और तेलीय फसल भी है। ठीक है, तो ज्वार ने हेड में सनफ्लावर का तेल लगाया था। हेड यानी कि हेड टाइप के इन्फ्लुएंस किस किसमें पाया जाएगा आपका, ज्वार में और सनफ्लावर, यानी कि सोरघम और सनफ्लावर की जो क्रॉप है उसमें हेड टाइप का इन्फ्लोरेंस पाया जाएगा। नेक्स्ट ट्रिक है आपकी रेसी ऑक्सिलरी रेसिम टाइप का। कैसा? ऑक्सिलरी रेसिम टाइप का इन्फ्लुएंस किस क्रॉप में आपका पाया जाएगा। तो यहाँ मैंने आपको ट्रिक बनाई है, आपने वो गाना तो सुना होगा ना कि हम्म, जिंदगी की जिंदगी की राहों में रंज़ो गम के मेले हैं, ये वाला गाना सुना होगा ना, उसी के ऊपर है कि ऑक्सिलरी की अरहर में जीजी और बीजी की डेरी है, मटर का पता नहीं लेकिन मसूर सोयाबीन अकेले हैं। आई रिपीट, ऑक्सिलरी की अरहर में जीजी और बीजी के डेरे हैं, मटर का पता नहीं मसूर सोयाबीन अकेले है। यहाँ मेरा ऑक्सिलरी से मतलब है ऑक्सिलरी रेसिम टाइप के इन्फ्लुएंस क्रॉप जिस भी क्रॉप में पाए जाते हैं उनके नाम है जीजी यानी कि ग्रीन ग्राम, अरहर, पीजन पी, ब्लैक ग्राम यानी कि बीजी, पी यानी कि मटर, लेंटिल, असुर, मसूर और सोयाबीन तो है ही है। तो ये आपकी कुछ क्रॉप्स थी जिसमें इस टाइप के आपके इन्फ्लोरेंस पाए जाते हैं। मैंने आपको उनकी ट्रिक बताई। आप लोग क्लास में आए, बहुत अच्छा लगा। आज मैं क्लास आज क्लास में आने वाले स्टूडेंट्स के नाम है आपका अंकित, बबलू कश्यप, सचिन जादौन, सचिन सैनी, ये मोहम्मद आमिर, ठीक है, और ये प्रिंस, ये स्टूडेंट है जो क्लास में आए थे, एक दो और है, ठीक है। तो बस थैंक यू. आपको क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ।